नमस्कार, आज हम लोग बात करने वाले हैं बहुत बेस्ट टॉपिक पे जो कि आप डेली रूटीन में यूज करते हो। जैसे क्या हमारा WiFi है, क्या है WiFi की अगर हम बात कर लें तो WiFi आपको पता है जैसे बहुत बहुत ज्यादा पॉपुलर नेम है ये, क्या है, बहुत ज्यादा पॉपुलर है यार, हर जगह यूज करते हो, ब्रॉडबैंड में यूज कर रहे हो, फोन में यूज कर रहे हो, इंटरनेट से यूज कर रहे हो, कुछ भी पा रहे हो, कहीं से भी WiFi दे दो भाई, हॉटस्पॉट ऑन करो, WiFi पकड़ाओ, ब्लूटूथ पकड़ाओ, हॉट मतलब एक सारी चीजें जो हमारी हैं वो WiFi से रिलेटेड हैं। और वाई के WiFi headphone, WiFi smart TV, WiFi radio, WiFi computer, WiFi phone, सारी चीजें क्या है भाई, सब कुछ WiFi है। तो दोस्तों हम लोग चर्चा करने वाले हैं आज इन सब चीजों के। मैं ratnakar upadhyay, आप देख रहे हैं uniqueonlineguru। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। चलिए हम लोग बात करते हैं WiFi के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे? WiFi के बारे में। देखिए जो WiFi है यह एक्चुअली में एक वर्ड है WiFi, इसका फुल फॉर्म होता है वायरलेस फिडेलिटी। क्या है? वायरलेस फिडेलिटी। मतलब यह हुआ, सीधी सी बात आप समझिए कि जो हमारा WiFi होता है, हम इसके माध्यम से एक जगह से, एक पार्ट से, यानी एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण से हम दूसरे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण में इंटरनेट की सुविधा प्रदान कर सकते हैं। जैसे क्या हुआ, हमारा मॉडम हुआ, मॉडम हमने कहीं सेट कर दिया, हमारा WiFi चलना शुरू हो गया। चलता है कि नहीं चलता है? चलता है, बेसिकली हर जगह चलता है। हम फोन चला रहे हैं, हमें WiFi चाहिए कि भाई बंदा वो मॉडम लगाया हुआ है, WiFi मैंने ऑन किया, वो अगर उसके पासवर्ड लगा हुआ है तब तो ठीक है, नहीं लगा हुआ तो ऑटोमेटिक आप में WiFi पकड़ लेता है। तो WiFi का सिस्टम यही होता है बेसिकली, ठीक है। अगर हम बात करें WiFi की, तो इसकी जो टेक्नोलॉजी है वो वायरलेस नेटवर्क टेक्नोलॉजी है। वायरलेस नेटवर्क टेक्नोलॉजी से हुआ। और जो इसका बेस्ड है, इस पे जो बेस्ड है वो है IEEE। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन हमेशा बनता है आप लोगों का, चाहे वो आप लोगों का, अ, कोई भी एग्जाम हो, कंप्यूटर का एग्जाम हो, या फिर कोई टेक्निकल हो, या फिर कंपटीशन हो, कुछ भी कोई भी एग्जाम्स हो, तो ये पूछता है कि हमारा जो WiFi है वो किस पे बेस्ड है। तो एक बात आप जान लो, WiFi हमारा IEEE 802 यानी 802 प्रोटोकॉल फैमिलीज पे डिपेंड रहता है। अब प्रोटोकॉल तो आप लोग जानते ही हो कि प्रोटोकॉल मतलब क्या होता है, सेट ऑफ रूल्स। क्या होता है? सेट ऑफ रूल्स। मींस क्या हुआ कि हमारे जो इंटरनेट पे रूल रेगुलेशन लगाए जाते हैं, जो हमें ट्रैफिक लगाई जाती है, जो चीजें हमें बताई जाती है, उसको हम लोग प्रोटोकॉल के नाम से जानते हैं। बेसिकली ये बात आप लोगों को पता है। अगर मैं बात करूं WiFi की, थोड़ी सी मैं WiFi की डिटेल में अगर बात करूं तो वर्ल्ड में तीन सौ 375 कंपनियों से ज्यादा, वर्ल्ड में 375 कंपनियों से ज्यादा WiFi देने वाले उपकरण हैं हमारे पास। बात समझ रहे हैं ना? तो वो ऐसे इंस्ट्रूमेंट बनाते हैं 375 कंपनियों ज्यादा कि जो लोग WiFi दे सके, एक दूसरे तक पहुंचा सके, हम तक यूज कर पाए, हम आप यू यूज कर पाए। WiFi के माध्यम से क्या नहीं हो रहा है आजकल, फैन चालू हो रहा है, लाइट चालू हो रहा है, हमारा फोन चार्ज हो रहा है, हम किसी को इंटरनेट दे पा रहे हैं, हमारा रिमोट कंट्रोल काम करता है, हमारी कार काम करती है। तो ऐसी ऐसी चीजें जो भी हमारे काम करते हैं, ऐसे 375 कंपनियां वर्ल्ड में हैं जो ऐसी चीजें प्रोवाइड करती हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये बात आप लोगों को क्लियर है। बाकी मैं इसके बाद की बात अगर बताऊं तो जो हमारा एक्चुअल जो WiFi होता है वो किसके माध्यम से चलता है आपको पता है? वो रेडियो वेव के माध्यम से चलता है। किसके माध्यम से चलता है? रेडियो वेव के माध्यम से चलता है। तो WiFi बेसिकली बहुत ही स्मार्ट है और बहुत पॉपुलर नेम है जो बेसिकली आप लोग यूज करते हो, I know very well. अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हो। अगर हम बात करूं इसके रेंज की कि WiFi में कितना रेंज होता है, तो बेसिकली 20 मीटर से 250 मीटर तक होता है। इससे भी हाई टेक आ गया है, लेकिन बेसिकली यही होता है। बेसिकली कितना होता है? 20 से 250 मीटर तक होता है। तो ऐसे ऐसे WiFi होते हैं जो सोचो कि आधे आधे किलोमीटर तक, यानी 0.5 किलोमीटर तक हमारे कवर करते हैं WiFi. ऐसे ऐसे WiFi होते हैं। आप लोगों को पता है कि आप रेलवे स्टेशन का कैंपस कितना बड़ा होता है, रेलवे स्टेशन का कैंपस कितना बड़ा होता है, किसी जंक्शन पे चले जाइए और देखिए वहां पे जहां से आप स्टार्ट करते हैं रेलवे में, रेलवे के कैंपस में घुसना, वहां से WiFi मिलती है, जहां तक लास्ट तक रहता वहां तक WiFi मिलती है। तो क्या है ये? वही यही WiFi है वो जो पूरे कैंपस को कवर करके रखता है। क्या करता है? पूरे कैंपस को कवर करके रखता है, ठीक है। क्या करता है ये? पूरे कैंपस को कवर करके रखता है और हम इसे आराम से यूज कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं इसको इंट्रोड्यूस डेट की कि ये हमारा WiFi कब से इंट्रोड्यूस हुआ, कब से लोग जानना शुरू हुए, कब से इसकी क्रिएटिंग शुरू हुई, तो ये है 21 सितंबर यानी 21 सितंबर 1998, यानी 11998, ठीक है। इसका जो है 21 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे इंट्रोड्यूस किया गया, स्टार्ट हुआ, जिसको हम लोग आराम से पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, जान रहे हैं एक एक चीजें के बारे में। बाकी WiFi कनेक्ट करने के लिए आप लोग आसान तरीके जानते हैं, कैसे किसी की WiFi हम लोग हैक करेंगे ये भी मैं आपको वीडियोस दूंगा। बस आप लोग हमारे साथ बने रहिए। जो लोग नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। अगर मैं बात करूं WiFi हार्डवेयर की, तो डेस्कटॉप, आप लोग Computer बेसिकली यूज करते हो, यूज करते हो कि नहीं यूज करते हो? सभी लोग Computer यूज करते हो। लैपटॉप, सीधी सी बात भाई, आज के समय में जितना डेस्कटॉप नहीं यूज हो रहा है उसे तो लोग लैपटॉप यूज कर रहे हैं। तो लैपटॉप में WiFi है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। स्मार्टफोन, अब इसकी बात तो छोड़ ही दो, आप वीडियो देख रहे हो या तो लैपी में देख रहे हो या तो डेस्कटॉप में देख रहे हो या तो लैपटॉप सॉरी फोन में देख रहे हो, तो स्मार्टफोन में तो WiFi है ही है।
टैबलेट की बात करूं तो ये आप लोगों को पता है कि जिसमें कीबोर्ड ना होता कंप्यूटर, वही हम लोग टैबलेट कहते हैं। तो सीधी सी बात है टैबलेट में भी WiFi अवेलेबल होता है। उसके बाद बात करूं स्मार्ट टीवी, तो अभी नई नई जितनी भी टीवियां आ रही हैं, जितने भी टेलीविजन आ रहे हैं, सब में WiFi अवेलेबल है दोस्त, ठीक है। उसके बाद करूं मैं आर्ट प्रिंटर की, तो सीधी सी बात समझ लो कि जो भी हमारे मॉडल्ड प्रिंटर आते हैं, जो भी हमारे मॉडल प्रिंटर आ रहे हैं, सब में WiFi इनबिल्ड है। ऑडियो प्लेयर की बात ही अलग है। अब आप लोग छोटे साउंड लो ले लो चाहे बड़े साउंड ले लो, सब में WiFi इनबिल्ड है। बूफर की बात कर लो, उसमें भी WiFi इनबिल्ड है, ब्लूटूथ इनबिल्ड है, होता है कि नहीं होता है। उस तरीके से छोटे साउंड ले लो, जो आप, जो बड़े-बड़े साउंड्स आते हैं जिसमें हम लोग गाना आराम से बजा के एक रूम में मौज मस्ती कर सकते हैं, इन जगहों पे भी हमारा क्या होता है, इन जगहों पे भी होता है। उसके बाद कैमरे की बात कर लूं तो कैमरा भी WiFi आता है। अब कार की बात ही छोड़ दो, कार में भी तो काफी चीजें आजकल WiFi आने लगी है। तो ये है हमारा WiFi दोस्तों, ठीक है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो आप लोग एक बार लाइक या सब्सक्राइब जरूर करेंगे। आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग सुझाव देने के लिए हमें कमेंट कर सकते हैं। मैं आपका कमेंट करके आप लोगों को रिटर्न उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।